रार अमृतपाल 36 दिन बाद गिरफ्तार, पंजाब के रोडे गांव में होने की थी सूचना, पुलिसने घेरकर पकड़ा। एनबीटी न्यूज, चंडीगढ़। फरार कट्टरपंथी उपदेशक अमूतपाल सिंह को 36 दिन बाद पंजाब के मोगा जिले के रोडे गांव से रविवार सुबह गिरफ्तार कर लिया गया। रोडे जरनैल सिंह भिंडरावाले का पैतृक गांव है। अमृतपाल को विशेष विमान से असम की डिब्रूगढ़ सेंट्रल जेल में भेज दिया गया। इस दौरान पुलिस ने कड़ी सुरक्षा का इंतजाम किया था। पंजाब के IGP सुखचैन सिंह गिल ने कहा कि खुफिया सूचना मिली थी कि अमृतपाल रोडे गांव के गुरुद्वारे में है। गांव को चारों तरफ से घेर लिया गया था। सरेंडर करने की खबरों पर पुलिस ने कहा कि घेरने के बाद उसे मैसेज दिया गया था कि भागने की कोई गुंजाइश नहीं है। गिल ने कहा, गुरुद्वारे की पवित्रता बनाए रखना बहुत अहम था और वर्दी के साथ पुलिस अंदर नहीं जा सकती थी। गुरुद्वारे के भीतर क्या हुआ और अंदर क्या कहा गया, इस पर कुछ कहना ठीक नहीं है। गिरफ्तार किए जाने से पहले अमृतपाल ने गुख्डर ंगतर ब्ोका ये किया विट्यमेंका कहता सुनाई देता है, ईश्वर की अदालत में मैं दोषी नहीं हम, लेकिन दुनिया की अदालत में दोषी हो सकता हम। एक महीने बाद मैंने तय किया है कि हम इस जमीन पर लड़ेंगे और इसे छोड़ेंगे नहीं। ये गिरफ्तारी कोई अंत नहीं है, यह एक शुरुआत है। पेज 12। कड़ी सुरक्षा के बीच विशेष विमान से असम की डिब्रूगढ़ सेंट्रल जेल भेजा। डीएम भगवंत मान बोले, जानकारी मिल गई थी, पूरी रात नहीं सोया। 29 सितंबर 2022 वारिस पंजाब दे संगठन का प्रमुख बना। 16 फरवरी 2023 अमृतपाल अपहरण मारपीट का केस। 17 फरवरी लवप्रीत गिरफ्तार। 23 फरवरी उसकी रिहाई को लेकर अजनाला थाने पर हमला। मां बोली, बेटे ने कुछ गलत नहीं किया। अमृतपाल सिंह की मां बलविंदर कौर ने कहा, हमें बहुत गर्व महसूस हो रहा है कि उसने सरेंडर कर दिया। हमारे बेटे ने कुछ भी गलत नहीं किया है और आगे भी नहीं करेगा। अब वह हिरासत में है। पुलिस से अपील है कि पकड़े हुए बाकी लोगों को रिहा कर दें। पिता तरसेम सिंह ने कहा कि ब्रह्म कानूनी लड़ाई लड़ेंगे। पीटीआई 24 फरवरी लवप्रीत सिंह न्यायिक हिरासत से रिहा। 18 मार्च अमृतपाल का काफिला रोका। 10 अप्रैल तो फरार साथी पपलप्रीत अरेस्ट। 20 अप्रैल अमृतपाल की पत्नी को एयरपोर्ट पर रोका गया। 23 अप्रैल अमृतपाल गिरफ्तार। इब समेत कई एजेंसियां कर सकती हैं पूछताछ। अमृतपाल से केंद्रीय एजेंसियां भी पूछताछ कर सकती हैं। सूत्रों के मुताबिक आने वाले कुछ दिनों एक बी सहित कई एजेंसियां डिब्रूगढ़ जेल में अमृतपाल से सवाल कर सकती हैं। पकड़े गए उसके नौ साथी भी डिब्रूगढ़ जेल में बंद है। इंटरनेशनल कनेक्शन के चलते उससे सवाल हो सकते हैं। विस पुलिस ने घेर कर अमृतपाल को पकड़ा। इससे पहले उसने गुरुद्वारे में संगत को संबोधित किया। शांति भंग करने वालों पर एक्शन होगा। मान पंजाब के सीएम भगवंत मान ने कहा कि शांति सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश करने वाले लोगों को कानून के मुताबिक कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। हम किसी निर्दोष को परेशान नहीं करेंगे। हम बदले की राजनीति नहीं करते। मान ने कहा, मैं शनिवार पूरी रात नहीं सोया। मेरे पास जानकारी आ गई थी। मैं हर पंद्रह माइनस तीस मिनट पर पूछता रहता था कि क्या हुआ। मैं नहीं चाहता था कि खून खराबा हो।